हेलो फ्रेंड्स, आज महाशिवरात्रि का सबको शुभकामनाएँ। आपने साबूदाने का खिचड़ी खाया है, खीर भी खाए होंगे, लेकिन आज एक डिफरेंट डिश मैं बना रही हूँ। साबूदाने को पहले दिन मैंने धो के रात को भिगो के रखी हूँ, सुबह मैं ये बना रही हूँ। साबूदाने में दही और कलाकंद जो होती है वो कलाकंद मैंने दी। दही और भी आप दे सकते हो, आपकी मर्ज़ी। और ये थोड़ा सा एक कप साबूदाना मैं भिगो के रखी थी, तो एक कप साबूदाने में इतनी ही बना है। और एक केले इसमें काट के मैं दे दूँगी। ये व्रत के समय पीने से बहुत अच्छा लगता है, खाने से बहुत अच्छा लगता है, पेट भी भर जाता है और अच्छा भी लगता है। तो इसमें मैं नारियल को कद्दूकस करके रखी हूँ थोड़ा सा, और थोड़ा सा नारियल के साथ मैं चीनी एक साथ ग्राइंड में मिक्स कर लिया। ये सब मैंने एक साथ दे के इसको मैं मैश करूँगी। मैश करने से साबूदाना को भी मैश हो जाएगा, एक साथ सभी मैश हो जाएगा। मैश करते करते ये नरम भी हो जाएगा थोड़ा। एक चीज़, ये इसको पीने से पहले आप जैसे सारा दिन व्रत में रहेंगे तो इसको पीने से पहले ही आप थोड़ा सा नींबू पानी पी लीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ऐसा होता है जो सारा दिन व्रत के बाद, उपवास रहने के बाद ये सब फ्रूट्स जो रहता है इसमें तो एसिडिटी हो जाता है। तो इसीलिए एक ग्लास नींबू पानी पीने के बाद आप इसको पीजिएगा, खाइएगा। तो इसको अच्छी तरह से इसमें हाथ तो लगाना ही पड़ेगा, इसमें अच्छी तरह से हाथ से इसको मैश कीजिए। मुझे लग रहा है और थोड़ा और एक कलाकंद देने से ये और भी टेस्टी बन जाएगा। तो इसमें मैं और एक कलाकंद दे देती हूँ। और इसको आप दूध दही भी थोड़ा सा और भी डाल सकते हो, मैं नहीं डालूँगी दही और कलाकंद ही दे देती हूँ। और शक्कर तो इसमें साथ में ही है, चीनी चीनी में कलाकंद में भी शक्कर है और उसमें भी शक्कर है नारियल के साथ। और मैंने थोड़ा सा दूध डाल दिया क्योंकि इसको और पतला करना है, ये बहुत टाइट है, टाइट अच्छा नहीं लगता है, इसी में मैंने थोड़ा सा और दूध दे दिया।
तो इसके बाद भी आपको पतला बनानी है तो इसमें आप और दूध डाल सकते हैं। और दूध नहीं रहे तो पानी भी डाल सकता है, लेकिन दूध रहेंगे तो दूध ही आप डाल दीजिएगा। दूध में अच्छा टेस्ट आता है। और ये पीने के बाद, खाने के बाद एकदम पूरा शरीर ठंडा हो जाता है, पेट भी भर जाता है।